हेलो गाइज, आप सभी का स्वागत करता हूं आज के सेशन में। और आप सभी जानते हैं गाइज, इस सेशन में आप लोगों को झारखंड सामान्य ज्ञान का क्वेश्चन का प्रैक्टिस करवाया जाता है गाइज क्विज टेस्ट के माध्यम से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये क्लास बिना देरी किए हुए। जो भी बच्चे झारखंड के किसी भी कंपटीशन के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है गाइज उसके लिए, और मिस मत कीजिएगा, सेशन को अंत तक जरूर देखिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल होते हैं और मैं पूरी विश्वास के साथ कहता हूं गाइज, इस सेशन को अगर आप फॉलो कर रहे हैं तो आप लोग को कहीं भी दिक्कत नहीं होगी झारखंड सामान्य ज्ञान का। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा ये सेशन गाइज। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा गाइज, साथ में बेल आइकन घंटी को भी ऑन कर लीजिएगा। और पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए टेलीग्राम जरूर जुड़ जाइएगा, वहाँ पे आप लोग को पीडीएफ शेयर कर दिया जाता है, जाके चेकआउट कर लीजिएगा, मिल जाएगा आपको पीडीएफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जो आज का हमारा पहला सवाल है गाइज आप लोग के बीच में, झारखंड का प्रथम अंग्रेजी दैनिक पत्र कौन सा है गाइज? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा guys, option number A is the correct answer हो जाएगा, डेली प्रेस। डेली प्रेस जो है झारखंड का प्रथम अंग्रेजी दैनिक पत्र है, याद रखिएगा। Next question, question number two है, तिलका मांझी को कहाँ फांसी दी गई थी? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer होगा, भागलपुर में। ठीक है, भागलपुर कहाँ है वर्तमान समय में? बिहार में है। Next question, question number third है, देश का सबसे बड़ा विस्फोटक कार-, कारखाना कहाँ है गाइज? मोस्ट वीवीआई है। बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer होगा, गोमिया में। ठीक है, ये हमारे, अ, निवास स्थान से ज़्यादा दूर नहीं है गाइज, इसलिए मैं पूरी अच्छी तरह से आप लोग को बता सकता हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर है, झारखंड का प्रथम अशोक चक्र प्राप्तकर्ता कौन है? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा, रणधीर वर्मा। चलिए next question, question number five है, पहाड़ों की रानी के नाम से कौन मशहूर है, मशहूर है गाइज? म-, मशहूर है जी, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, option number C is the correct answer होगा, नेतरहाट। चलिए next question, question number six है, एशिया का प्रथम मीथेन गैस कुआं कहाँ स्थित है गाइज? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा, पर्वतपुत्र, पर्वत। क्वेश्चन नंबर सेवन है, झारखंड में सर्वाधिक पुरुष साक्षरता है?
बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा guys, option number C is the correct answer होगा धनबाद। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर एट है गाइस, झारखंड के किन जनजातियों ने राष्ट्रीय आंदोलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया? मोस्ट पीवीआई क्वेश्चन है गाइस। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D is the correct answer हो जाएगा उरांव जनजातियों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर नाइन है दोस्तों, रजरप्पा किस नदी पर स्थित है? मोस्ट पीवीआई है जी, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A is the correct answer हो जाएगा भेड़ा एवं दामोदर नदी के किनारे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर टेन है गाइस, बिरसा मुंडा के आंदोलन का केंद्र कहाँ था? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा खूंटी, है ना, खट्टी लिखा हुआ है, खूंटी होगा क्योंकि बिरसा मुंडा जी थे वो खूंटी से ही बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर इलेवन, सैनिक पोशाक पहनकर कौन सा नृत्य किया जाता है गाइज बताइए? जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C is the correct answer होगा छऊ नृत्य, जो कि झारखंड का एक लोक नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, झारखंड में पहला रेल मार्ग कब बना था? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा guys, option number B is the correct answer हो जाएगा 1845 को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थर्टी, चौंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का शुभारंभ कहाँ हुआ था? जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A is the correct answer हो जाएगा दोस्तों रांची में, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है दोस्तों, प्रसिद्ध खिलाड़ी जयपाल सिंह किस खेल से जुड़े रहे हैं? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C is the correct answer हो जाएगा हॉकी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, झारखंड का सबसे बड़ा अभ्यारण्य कौन सा है गाइस? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A is the correct answer हो जाएगा पलामू अभ्यारण्य झारखंड का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है। Next question question number sixteen, Patratu thermal power station, Patratu thermal power किस जिला में स्थित है गाइस? जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A is the correct answer हो जाएगा हजारीबाग जिला में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है दोस्तों, झारखंड में किस धर्म के मानने वालों की संख्या सर्वाधिक है?
बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा guys, option number A is the correct answer हो जाएगा Hindu. Next question, question number 18 है, सरहुल पर्व किस दिन मनाया जाता है? मोस्ट पीबीआई क्वेश्चन है गाइस, सरहुल पर्व से क्वेश्चन पूछा जाता है। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा guys, option number A is the correct answer हो जाएगा चैत्र महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया को। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 है, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में स्थान पाने वाली झारखंड की एकमात्र क्षेत्रीय भाषा कौन सी है गाइज? बिल्कुल करेक्ट आंसर होएगा guys, option number C is the correct answer होगा संथाली। चलिए next question, question number 20, lance Naik Albert Ekka को किस वर्ष के भारत पाक युद्ध में वीरगति प्राप्त हुई? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C is the correct answer हो जाएगा 1971 का। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर हमारा 21 है गाइज आप लोग के बीच में, किसे सूर्योदय एवं सूर्यास्त का सौंदर्य स्थल कहा जाता है? मोस्ट पीबीआई क्वेश्चन है गाइज, मिला लीजिए option number A is the correct answer हो जाएगा नेतरहाट को, याद रखिएगा, ठीक है ना। तो ये हुए गाइज आज के हमारे टॉप 21 क्वेश्चन जो कि एग्जाम के अकॉर्डिंग मोस्ट पीबीआई है। Jharkhand gk जैसा से CGL और EXCISE का आपका निकल चुका है फॉर्म, EXCISE का भी निकल चुका है गाइज, JSSC CGL का आने वाला है, उसमें बहुत हेल्पफुल होगा। इस सेशन छोड़िएगा मत, चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करके रखिएगा। और कल के, कल में, कल मैं आप लोग से सवाल पूछा था कि झारखंड से लोकसभा के लिए चुने जाने वाले सदस्यों की कुल संख्या कितनी है, तो इसका सही आंसर है 14, राज्यसभा से 6। आज का सवाल है आप लोग के बीच में, प्रमंडल का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता है? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, जरूर जवाब दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। और आज का सेशन यहीं तक रखते हैं गाइज। सेशन को पूरा देखने के लिए आप लोग का तहे दिल के साथ शुक्रिया अदा करता हूं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, दोस्तों के बीच में भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको भी हेल्प, हेल्प हो सके। और गाइज सेशन को पूरा देखने के लिए तहे दिल के साथ शुक्रिया अदा करता हूं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।